Hi guys, welcome to our YouTube channel the real investment. Ashok Leyland stock के रिलेटेड एक न्यूज़ आते हुए देखने मिल रही है और साथ ही साथ इसके धमाकेदार टारगेट प्राइसेस भी निकल कर आ रहे हैं, जिस वजह से हम जैसे इन्वेस्टर्स को काफ़ी ज़्यादा अच्छा फ़ायदा होते हुए इस स्टॉक के अंदर देखने को मिलेगा। तो क्या कुछ ये न्यूज़ है और क्या कुछ इसके टारगेट प्राइसेस निकल कर आ रहे हैं, इसके बारे में जानेंगे। और स्टॉक का जो ट्रेडिंग देखने को मिल रही है वो किस मोमेंटम में जाते हुए देखने मिल रही है, इसके बारे में भी जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि स्टॉक के अंदर गिरावट देखने को मिल रही है तो इस लेवल पर आपको इसके अंदर फ्रेश बाइंग करनी चाहिए या अब भी इसके अंदर आपको होल्ड कर कर रखना चाहिए, इस बारे में जान लेते हैं। तो सबसे पहले ट्रेडिंग की बात कर लेते हैं आज की। तो आप देख सकते हैं स्टॉक के अंदर 2.4% तक की यहाँ पर गिरावट होते हुए देखने मिल रही है, मतलब स्टॉक के अंदर दो परसेंटेज की गिरावट। साथ ही साथ देख सकते हैं स्टॉक ने यहाँ पर अपना लो भी बनाया था, 120 का स्टॉक के अंदर लो होते हुए देखने को मिला था। साथ ही साथ आप देख सकते हैं स्टॉक का ये जो मोमेंटम है ये पिछले वन मंथ से हमें ऐसे ही चलते हुए देखने को मिल रहा है। स्टॉक के अंदर कोई भी एक ब्रेकआउट आते हुए देखने को मिल रहा है, जो स्टॉक की जो सिमिलर रेंज थी उसी रेंज में स्टॉक यहाँ पर परफॉर्म करते हुए देखने को मिल रहा है। स्टॉक के अंदर जो एक अपवर्ड मोमेंटम यहाँ पर ऐसे कोई भी पोजीशन बनते हुए देखने को नहीं मिल रही है। लेकिन अभी इसके जो फ्रेश टारगेट प्राइस निकल कर आ रहे हैं जो कि काफ़ी अच्छे हैं, जिसके चलते एक स्टॉक के अंदर एक अच्छा खासा ब्रेकआउट हमें देखने को मिल सकता है। साथ ही साथ आपको बताना चाहूँगी स्टॉक के आज की परफॉर्मेंस के बारे में। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं स्टॉक के अंदर बाइंग काफ़ी लेवल पर हो रही है, 122 के प्राइस पर लोग इसके अंदर बाय करते हुए देखने मिल रहे हैं। डिलीवरी की परसेंटेज वाइज बात की जाए तो 18.90% की डिलीवरी यहाँ पर स्टॉक में उठाई जा रही है और साथ ही साथ लोग इसे अपने पोर्टफोलियो में भी शामिल कर रहे हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं forty four lakh sixty five thousand nine hundred fourteen यहाँ पर इसे अपने पोर्टफोलियो में शामिल कर रहे हैं। साथ ही साथ आपको बताना चाहूँगी स्टॉक के बारे में जो न्यूज़ थी उसके बारे में भी एक बार देख लेते हैं, जो कि कमर्शियल व्हीकल्स के रिलेटेड देखने को मिल रही है, जो कि Ashok Leyland on Tuesday said its manufacturing plants across the country will be operational between six to twenty five days in July. तो इनकी जो मैन्युफैक्चरिंग की प्रोसेस थी वो हमें इनके रिलेटेड जो भी वर्क है वो हमें सिक्स से लेकर ट्वेंटी फाइव डेज़ के बीच में यानी जुलाई तक आपको कवर होते हुए देखने को मिलेगा, यानी कि ट्वेंटी फिफ्थ जुलाई तक ये ऑर्डर आपको कंप्लीट होते हुए देखने को मिलेगा, जो कि Chennai based company noted that the overall market demand in the July is better than the June. तो जून की जो डिमांड चल रही थी इन व्हीकल्स को लेकर, उससे भी यहाँ पर कई गुना ज़्यादा डिमांड जुलाई मंथ में हमें होते हुए देखने को मिलेगी। साथ ही साथ आपको बताना चाहूँगी स्टॉक के रिलेटेड जो कि कॉन्सिक्वेंटली उसके जो प्लान्स है will be the working for more days in the July compare to May and June, ranging from आप देख सकते हैं जो भी यहाँ पर इनके जो वर्किंग होने वाली है प्लान्स के रिलेटेड वो आपको सारे के सारे यहाँ पर सिक्स से लेके ट्वेंटी फाइव जुलाई के बीच में ही होते हुए देखने को मिलेंगे, जो कि कंपनी की तरफ से यहाँ पर स्टेटमेंट आते हुए देखने को मिल रही है। On June 1st, the company had announced its manufacturing plants will be operational only for up 10 days in the month due to the lower demand and the lockdown in states where plants were located. तो यहाँ जहाँ कहीं भी इनके प्लांट्स हमें देखने मिलते हैं उस जगह पर उस लोकेशन में हमें जो लॉकडाउन की सिचुएशन के चलते यहाँ पर जो डिमांड बढ़ते हुए देखने को मिलनी चाहिए थी उस लेवल पर हमें बढ़ते हुए देखने को नहीं मिल रही है, क्योंकि इनकी जो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है तो वो हमें यहाँ पर कहीं ना कहीं लॉकडाउन की वजह से यहाँ पर रुकावट लाते हुए देखने को मिल रही है। तो कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन जैसे जैसे कम होगी वैसे वैसे ashok leyland की डिमांड भी आपको बढ़ते हुए देखने मिलेगी और इसका प्रोडक्शन और मैन्युफैक्चरिंग दोनों ही प्रोसेस आपको काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से बढ़ते हुए देखने मिलेगी। जैसे कि आप देख सकते हैं कोविड नाइन्टीन की जो सेकेंड वेव हमें देखने को मिली थी उसके अंदर Ashok Leyland had said it has the critical production, it has the manufacturing plants due to dip in demand with the second wave. तो सेकेंड वेव के चलते भी इनके मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में हमें थोड़ी सी कमतरता आती देखने मिली थी और इसके जो पिछले रिजल्ट्स थे वो भी आप देख सकते हैं कोविड नाइन्टीन के इस सिचुएशन की वजह से और साथ ही साथ जो लॉकडाउन था इसके चलते इनकी जो डिमांड्स थी उसके अंदर काफ़ी किल्लत आते हुए हमें देखने को मिली थी। तो इनका सप्लाई जैसे जैसे यहाँ पर लॉकडाउन की सिचुएशन कम होती जाएगी वैसे वैसे इनकी सप्लाई की चेन यहाँ पर बढ़ते हुए देखने को मिलेगी। स्टॉक का अगर आप मैक्सिमम लेवल का परफॉर्मेंस देखेंगे तो आपको बताना चाहूँगी स्टॉक का पीक पॉइंट देख सकते हैं 155.55 का देखने को मिला था और उसी रेंज में उसी लेवल्स को टच करने की स्टॉक की यहाँ पर तैयारी होते हुए देखने को मिल रही है, क्योंकि अभी स्टॉक देख सकते हैं फिलहाल देखा जाए तो 122 पर ट्रेड करते हुए देखने मिल रहा है और इसके टारगेट प्राइसेस भी आप देख सकते हैं 138 के करीब करीब के निकल कर आ रहे हैं। तो जल्दी ये स्टॉक आपको 150 प्लस भी ट्रेड करते हुए देखने को मिलेगा, जो कि इसका पिछला 52 वीक हाई है उसको भी क्रॉस करते हुए ये स्टॉक देखने को मिलेगा। जहाँ तक कि स्टॉक के अंदर के परफॉर्मेंस की बात की जाए, जो कि इसकी फंडामेंटली हम देख लेते हैं इसके रिजल्ट्स के बारे में, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं स्टॉक नेगेटिव नेगेटिविटी से घटकर यहाँ पर पॉजिटिविटी की ओर बढ़ते हुए देखने मिल रहा है। Minus one thousand eight hundred twenty five lakh से इसका जो प्रॉफिट था नेगेटिविटी से, या अभी पॉजिटिविटी में आप देख सकते हैं thirty one thousand three hundred ninety four lakhs rupees का होते हुए देखने मिल रहा है। यही सिचुएशन हमें नेट प्रॉफिट में भी देखने को मिल रही है, जो कि twenty four thousand one hundred seventeen lakhs की होते हुए देखने मिल रही है। तो स्टॉक का जो परफॉर्मेंस है ये दिन ब दिन यहाँ पर बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है और इसके रिजल्ट्स भी काफ़ी अच्छे लगते हुए देखने मिल रहे हैं। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे बात की जाए या ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बात की जाए, सिर्फ यहाँ पर जो अभी फिलहाल की जो हालात हैं इसकी वजह से स्टॉक के अंदर थोड़ा सा प्रेशर बनते हुए देखने मिल रहा है। ऑल एन एवरेज स्टॉक के अंदर कोई भी बुरी बात नहीं है। So thank you so much.